Hello, my name is Shaili. आज हम Heredity and Evolution का आनुवंशिकता और जैव विकास का एक टॉपिक पढ़ेंगे, मोनोहाइब्रिड एकल संकरण। तो एकल संकरण क्रॉस, मोनोहाइब्रिड हाइब्रिड क्रॉस होता क्या है और इसको हम किस तरह से यूज़ करते हैं। तो इसके लिए हमने मटर का पौधा लिया। मटर का पौधा ही हमने क्यों लिया है? क्योंकि मेंडल जो साइंटिस्ट थे, मेंडल, मेंडल ने मटर के पौधे का चयन करके ही उसके ऊपर एक्सपेरिमेंट करा, यानी कि उन्होंने मेंडल के, मेंडल ने मटर के पौधे को ही सिलेक्ट किया। अब उन्होंने मटर के पौधे को ही क्यों सिलेक्ट किया? क्योंकि मटर के पौधे के जो गुण थे, जो लक्षण थे, वो हमें स्पष्ट दिखाई देते थे कि वो गोल है, लंबा है, झुर्रीदार है, हरा है, पीला है, या उसका फूल सफ़ेद है, बैंगनी है, मटर फूली हुई है, सिकड़ी हुई है, पौधा लंबा है, पौधा बोना है। इस तरह के कैरेक्टर्स मटर के पौधे में हमें साफ-साफ दिखाई देते थे। और इनका जो जीवन काल है, इनका लाइफ टाइम जो है वो बहुत ही छोटा होता है। तो अब मटर के पौधों, मटर के हमने पौधे लिए, उसमें हमने मोनोहाइब्रिड क्रॉस कराया। मोनोहाइब्रिड क्रॉस में क्या होता है बेटा? मोनोहाइब्रिड क्रॉस जो होता है, इसमें लंबे तथा पौधे, एक तो मटर के दो पौधों के एक जोड़ी विकल्पी लक्षणों, यानी कि हमने मटर के पौधे के लिया तो मटर का पौधा है, लेकिन उसमें हमने दो अलग-अलग वो ले लिए पौधे, यानी कि मोनोहाइब्रिड क्रॉस, इसमें हमने जो पौधे लिए, एक लिया लंबा पौधा T T, capital T capital T, इसको हम टी से डिनोट करेंगे, और स्मॉल टी टी बोना पौधा, इसको हम स्मॉल टी से डिनोट करेंगे। ये बोना पौधा और ये लंबा पौधा। ओके गाइस, अब हम इसमें से इसके गैमेट लेंगे, यानी कि टी टी है। अब हम एक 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 गैमेट, गैमेट्स को अलग अलग करके इस तरह से टी टी, यहाँ पर स्मॉल टी स्मॉल टी, ठीक है। अब हम इनमें क्या कराएँगे, अब हम इनको क्रॉस कराएँगे इनका आपस में। जब कैपिटल टी, ये वाले, ये वाला, ये जो गैमेट है, ये क्या है आपके गैमेट, गैमेट्स हो गए। जब ये वाला एफ वन पीढ़ी आएगी, एफ वन जनरेशन आएगी, तो जब ये वाला टी लंबा पौधा बोने पौधे के गैमेट के साथ क्रॉस करेगा तो आपका बनेगा कैपिटल टी स्मॉल टी। फिर यही वाला कैपिटल टी इसका गैमेट स्मॉल टी के साथ क्रॉस करा, तब भी उसने बनाया कैपिटल टी स्मॉल टी। उसके बाद जब हम टी इस वाले गैमेट को इससे क्रॉस कराएँगे तो उससे भी बनेगा आपका capital T small T. Then last में इस पौधे को इससे क्रॉस कराया तो आपका बना कैपिटल टी स्मॉल टी। ये कौन सी जनरेशन हुई? एफ वन जनरेशन। यानी कि जब एक एक लंबा पौधा लिया और एक बोना पौधा लिया और इनके गैमेट्स के बीच में क्रॉस कराया, तब हमारे सारे सभी पौधे क्या बने? जो जितने भी ये पौधे बने सारे के सभी लंबे पौधे बने, सभी लंबे पौधे, सभी ये लंबे पौधे बने। ठीक है, अब लंबे पौधे कैसे? कि कैपिटल टी है, ये स्मॉल टी है, capital T small T, capital T small T. तो यहाँ पर जो कैपिटल टी है ये आपका प्रभावी लक्षण है। एक लक्षण होता है अप्रभावी और एक प्रभावी। तो यहाँ पर अप्रभावी ये लक्षण है और कैपिटल टी प्रभावी लक्षण है जो कि लंबे पौधे का है, इसलिए सभी लंबे पौधे बने। अब क्या करा, एफ वन जनरेशन के दो हमने दोबारा से दो गैमेट लिए, दोनों लंबे पौधों, एक लंबा पौधा लिया टी टी और एक और, इनमें आपस में F one into F one, यानी कि एफ वन पीढ़ी के बीच में ही दोबारा से हमने क्रॉस कराना स्टार्ट कर दिया। अब हमने इसमें ये पौधे लिए, अब इसमें क्रॉस कराया capital T small T capital T और ये स्मॉल टी। अब जब इनके बीच में क्रॉस कराया गया तो क्या बना हमारा, कैपिटल टी कैपिटल टी, इसके बाद कैपिटल टी स्मॉल टी। जब इसने क्रॉस कराया इससे तो आपका इसमें भी क्या बना, कैपिटल टी स्मॉल टी। और जब टी का क्रॉस इस टी से कराया गया तो स्मॉल टी स्मॉल टी। तो इसमें पौधे हमारे कैसे बने, उनका रेशो क्या हुआ, टी टी कैपिटल टी लंबा पौधा, ये कैपिटल टी लंबे पौधे को डिनोट करता है, कैपिटल टी टी यहाँ पर भी लंबा, क्योंकि टी लक्षण जो है स्मॉल टी का वो अप्रभावी है, तो यहाँ पर भी लंबा पौधा, ये भी लंबा पौधा। अब स्मॉल टी स्मॉल टी दोनों टी है यहाँ पर, तो टी आपका कौन सा पौधा था, बोना पौधा। तो आप अब इसमें हाइब्रिड करके क्रॉस करके क्लियर बता सकते हैं कि आपके जो पौधे बने वो किस तरह से बने। आपका एक लंबा पौधा, दूसरा भी लंबा पौधा, तीसरा लंबा पौधा और चौथा बोना पौधा। ठीक है, तो आपका जो इस टू रहा, जो आपका रेशो रहा इसका three is to one ratio, यानी कि फोर पौधे बने, चार पौधे बने, जिनमें से तीन लंबे पौधे बने और एक बोना पौधा बना, यानी कि इनका अनुपात ये रहा। टी टी लंबा टी लंबा पौधा, ये भी लंबा पौधा, ये भी लंबा पौधा, स्मॉल टी स्मॉल टी बोना पौधा। तो आपका जो रेशो रहा वो थ्री इस टू वन का रेशो रहा। और इसका कंक्लूजन क्या निकला कि दोनों लंबे पौधे हैं, बस एक इसमें जो लास्ट वाला बना जो स्मॉल टी स्मॉल टी है वो बोना पौधा बना। और टी के प्रभाव, टी के जो लक्षण होते हैं वो प्रभावी लक्षण कहलाते हैं और स्मॉल टी के लक्षण अप्रभावी लक्षण कहलाते हैं। तो इसमें एकल एकल Monohybrid Cross, तो ये आपका Monohybrid Cross हुआ जिसमें कि एकल संकरण, इसी से सेक्स डिटर्मिनेशन होता है, मतलब कि इसी में सेक्स डिटर्मिनेशन इन ह्यूमंस किस तरह से होता है, सेम प्रोसेस होता है, किस तरह से गैमेट क्रॉस करते हैं, मेल से फीमेल में किस तरह से मिलते हैं। अभी हमने पढ़ा है Monohybrid Cross, अब इसमें डाई हाइब्रिड क्रॉस हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। Okay, thank you.